नमस्कार आप देख रही हैं पाइनियर हरियाना और मैं हूँ आपके साथ कृष्णा सिंग्ग फरिदाबाद में कल देर रात होई एक घटना पर्च्वल कारवाई करते हुए फरिदाबाद बलस ने एक आरोपी को ग्रफतार करते हुए फूरती रिखाए आपको बता दें कि कल रात फरिदाबाद में तो पक्ष एक घटावे पर खाना खा रहे थे अचानक दोनों पक्षों में तूटू में शुरू हो गए जिसके बाद बाद इतनी बढ़ गई कि आरोपियों ने हाथ अपाई शुरू कर दी जिसके बाद मौके पर मौजूद लो परिदाबाद थाना ओल्ड प्रबंदक इंस्पेक्टर दिनेश ने बताया कि वारदात के संबंद में आरोपि साहिल निकी और अर्जुन के खिलाफ लडाई शगड़े का मुकदमादा अरज कर लिया है आरोपि साहिल को मोके से ही आरवी ने काबू कर लिया फरार आरोपि निकी और अर्जुन को जल्द ग्रफतार कर लिया जाएगा वही पुलिस प्रवक्ता सूबे सिंग ने चानगारी देते हुए बताया कि आरोपियों ने हुदा मार्किट सेक्टर अठारा के एरिया कार्तिक एस्टोरेट के पास तीन बदमाचों ने एक युवक को तंदूर से रोटी सेखने वाले सरिया से कीवित के हाथ प्रयों पर चोट मारी है। सब्सक्राइब के लिए तूतूमे में के बाद इनकी हाथ अपाई होगी और वहां पे लोगों ने छोड़ चड़ावा करा दिया पर यह धाबे से बाहर निकल गए तो जो आरोपी अरजुन निक्की और साहिल है इन्हों ने वहां जो तंदूर में से जो होती है निकालने क जो रोटी निकालने के जो होती है लोगी की सीख जैची होती है वो लेके निकले भाहर और फिर जब यह जिसको चोट लगी है तो इसको भाहर निकला तब इसके साथ उसी के साथ हमला किया इन्होंने वो मोके पर पुलिस की एरवी फूंच गी थी है हमारी 181 और 183 तो वही से आरोपी को काबू कर लिया है और आरोपी को जो यारवी 181 जो हमारी डायल 112 है वो थाना लेकर आई और जो दूसरे यारवी हमारी 183 वो घायल को ओस्पिटर लेकर गई इस संबंद में जो घायल लड़का है तोसीम उसकी मादर की सिकायत पर बगदमा दर्ज कर लिया है इसकायत ओर पे और इक दूसरी को जानते हैं और इनकी इनकी किसी बात पे तूतुमे में होई है किस बात को जगड़ा हुआ त उन्हों है यह हैं दोंहों ही पक्स वैसे तो आवारा टाइपके है और इनके खिलाब जो अरजुन और निकी और इनके खिलाब पहले भी ओल्ड थाना में जो लड़ाई जगड़े के या रिस्तरे की जो मुगद में तरज हैं जो दूसरा पक्स है वो भी ऐसी है तो इनका आपस में यही रहता होगा बर्चव अगभी मैं यहां इस एरिय का दादा जो अधिन लाठी टंडे चलते हैं फरिदाबाद में जो फरिदाजवासी हैं डर का माहूर बना लेता है फरिदाबाद की वास्यों साथ फरिदाबाद पुलिस है और इस तरह कि कोई भी जो गटना होती है उत्तरुनती मोके पे पुलिस कारवाई करती है अभी आपने है और फिर भी कोई गटना हो जाती है तो उसमें आरोपियों के खिलाफ सक्त कारवाई की जाती है वहीं आपको बता दें कि दो अन्य आरोपी फरार हो गए थे मौके पर पहुंची यार्वी खैल तोसीन को भी कि हॉस्पिटिल लेकर आई कि यार्वी आरोपी साहिल को काव बड़ी खबरें देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चानल को विडियो को लाइक शेर और कॉमेंट करना ना भूले